इस वीडियो में हम लोग 555 Timer के Bistable Mode के बारे में बात करेंगे और इसको बनाएंगे और देखेंगे कि इसको हम कहां यूज कर सकते हैं हलो दोस्तो मेरा नाम अजे कुमावत है और मैं आज आपको बताऊंगा 555 Timer के Bistable Mode के बारे में तो चलिए वीडियो को देखते हैं वीडियो में हम लोगों ने देखा यहां दो स्वीचिस है जो एक सेट बटन होता है और दूसरा डिसेट बटन होता है तो ऐसे बाइस्टेबल मोड को हम लोग ऐसे फ्लिप्लोप की तरह यूज कर सकते हैं कंप्यूटर्स और रोबोटिक्स के अंदर इसका जो मुश्टली हम लोग यूज करते हैं वो लैचेज और काउंटर के अंदर यूज करते हैं आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो किसी तरके वीडियो को पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकोन को दबाई जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिक्शन आपको जल्दी मिलेगी मिलते हैं से दूसरे वीडियो के अंदर थैंक्यू